Hello friends, welcome to my YouTube channel. Chapter 6 lines and angle से theorem 6.4 करेंगे। If a transversal intersects two parallel lines, अगर कोई transversal दो parallel lines को इंटरसेक्ट करती है, each pair of interior angles on the same side of the transversal is supplementary. तो फिर जो इंटीरियर angles बनेंगे on the same side of transversal, उन दोनों का जो पेयर होगा वो 180 डिग्री और 180 डिग्री के होंगे। फिगर में समझिए theorem क्या कहना चाहती है कि ए बी और सी डी ये दो parallel lines हैं, इनको एक पी क्यू transversal काटती है। जब पी क्यू ने काटा तो अंदर की तरफ ये चार angles बन गए, दो इधर बने हैं जो मैंने रेड मार्क किए हैं, दो इधर बने हैं जो मैंने ब्लू मार्क किए हैं। तो इन angles को जो एक ही तरफ है और अंदर की तरफ है, इन्हें बोलते हैं interior angles on the same side of transversal. तो इनका सम 180 डिग्री होगा, यानी इसका और इसका सम 180 डिग्री होगा, और इधर वाला ये और ये वाला, इन दोनों का सम 180 डिग्री होगा। ये theorem है। तो पहले गिवन लिख लेते हैं। फिगर के अंदर A B parallel to C D, A B C D के पैरेलल है, and transversal P Q intersects them at R and S, और पी क्यू एक transversal है जो इन दोनों लाइन को पॉइंट are पे और पॉइंट एस पे काट रही है। हमें प्रूफ क्या करना है, angle A R S plus angle C S R, A R S यानी ये वाला एंगल, सी एस आर यानी ये वाला एंगल, इन दोनों का सम 180 डिग्री होगा। इसी तरह से दूसरी तरफ बी आर एस ये वाला एंगल और डी एस आर ये वाला एंगल, इन दोनों का सम 180 डिग्री होगा। ये चीज हमको यहाँ पे प्रूव करनी है। चलिए प्रूफ से स्टार्ट करते हैं। तो एंगल ए आर एस, ये ए आर और एस ये वाला जो एंगल है ये सी एस क्यू के बराबर होगा। क्यों? क्योंकि ये लाइन के नीचे की तरफ है और ये जो एंगल है जहां पे मैं ये ऐसे मार्क कर रहा हूं, ये वाला डॉट ए आर एस ये और सी एस क्यू ये वाला एंगल, ये transversal के सेम साइड में है और लाइन की सेम पोजीशन पे है। ये भी लाइन के नीचे है, ये भी लाइन के नीचे है। तो इस तरह के angles जो है करस्पॉन्डिंग angles होते हैं और वो बराबर होते हैं। यहीं से हम लिखना शुरू करेंगे, एंगल ए आर एस बराबर होगा एंगल सी एस क्यू के। रीजन जरूर लिखेंगे, करस्पॉन्डिंग angles. इसे मैं रिजल्ट नंबर वन दे देता हूं। अभी यहां पे नीचे की तरफ इसे आप भूल जाइए, नीचे नीचे इन दोनों angles को देखना, इन दोनों एंगलों पे ये स्ट्रेट लाइन आ रही है। जब स्ट्रेट लाइन पे यहां पे पॉइंट एस है और ये एस पॉइंट दो एंगल बना रहा है, एक तो ये डॉट वाला एंगल और एक ये रेड वाला एंगल, ये दोनों angles मिलके 180 डिग्री के होंगे क्योंकि ये एक सीधी लाइन है और ये लीनियर पेयर बन रहा है। अब इन दोनों angles को आपको लिखना है, angle C S R Angle C C S R ये ऊपर वाला plus angle C S Q नीचे वाला, ये दोनों मिलके 180 डिग्री के होंगे क्योंकि लीनियर पेयर बन रहा है। अब इक्वेशन वन में आप देख रहे हैं कि जो सी एस क्यू है ना वो ए आर एस के बराबर है, तो यहां सेकंड चीज में सी एस क्यू की जगह पे मैं ए आर एस पुट कर लेता हूं। एंगल सी एस आर अपनी जगह पे है और सी एस क्यू की जगह पे ए आर एस लिख लेता हूं, ए आर एस। तो इक्वेशन पे कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, ये 180 डिग्री ही रहेगा। रीजन में हम जरूर लिख देंगे कि फ्रॉम वन, फ्रॉम वन से ली है ये चीज, या ब्रैकेट में पूरा लिख देंगे कि एंगल सी एस क्यू बराबर है एंगल ए आर एस के। बस इक्वेशन पे ध्यान दीजिए, हुआ क्या है कि यहां पे ये दोनों 180 डिग्री के थे और इसमें सी एस क्यू की जगह पे ए आर एस भरने से ये वही इक्वेशन बन गई है जो आपको चाहिए, यानी ये दोनों रेड वाले एंगल आ गए हैं और ये बराबर 180 डिग्री हो गया है। C S R, C S R ये वाला एंगल और ए आर एस ये वाला एंगल, ये दोनों मिलके 180 डिग्री के हो गए हैं। तीन स्टेप में ये थ्योरम प्रूफ हो जाती है। तो एक साइड तो हमने प्रूफ कर दी, दूसरी वाली आपको करने की दोबारा से जरूरत नहीं है क्योंकि सेम ही स्टेप्स होंगे तो आप सिमिलरली करके भी लिख सकते हैं। तो similarly we can prove that, हम ये प्रूफ कर सकते हैं कि angle B R S, B R S और D S R plus D S R ये दोनों भी 180 डिग्री के होंगे। Hence prove. तो थ्योरम प्रूव। इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।